यार शिनचैन तुमको तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा होगा ना यहाँ पर घूम कर, इतना सुहाना मौसम है और आज दिन भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और आज तुम्हारी छुट्टी भी है। अरे हाँ भैया मज़ा तो आ रहा है, लेकिन एक बात का अफसोस भी है। किस बात का अफसोस है यार तुम्हें? अरे भैया हमारा दोस्त, हमारा छोटा भाई चोप मारा गया। हाँ यार उस बात का अफसोस तो मुझे भी है यार, serbian dancing lady ने अपने भाई चोप को मार दिया, लेकिन तुम्हारे भाई ने यार बदला ले तो लिया, अब किस बात का गम। अरे हाँ बदला तो ले लिया भैया। अरे भैया तुम्हारे पीछे कोई बॉडी बिल्डर है यार भैया, उससे मुझे डर लग रहा है। यार तुम भी कैसी बातें कर रहे हो, कोई तो है नहीं यहाँ पर पीछे की तरफ। अरे भैया एक बार पीछे घूमो तो सही। अरे यार है तो सही यहाँ पर कोई बॉडी बिल्डर। अरे भाई बॉडी बिल्डर कौन हो तुम यार, नाम तो बताओ तुम्हारा, आखिर तुम्हें भेजा किसने है और हमें क्यों परेशान कर रहे हो? हे हे हे, मुझे serbian dancing lady ने भेजा है, मैं serbian dancing lady का एक चेला हूँ। हा हा हा। अरे क्या serbian dancing lady को तो मैंने मार दिया था ना? अरे उसको जो है डेविल गॉड ने जो है जिंदा कर दिया, अभी तुम मरने वाले हो। अरे यार कैसे करूँ यार, अभी तो मेरे पास अवेंजर्स के लिए कॉल करने के लिए फ़ोन भी नहीं है। एक काम करता हूँ यार, यहाँ पर इसे बातों में बहलाता हूँ और शिनचैन को जो है भेज देता हूँ यार अवेंजर्स को कॉल करने के लिए। यार तुम मेरे पीछे क्यों पड़े हो, तुम तो बहुत ही बड़ी हस्ती हो और तुम मुझे बहला रहे हो। अरे शिनचैन एक काम कर, तू जल्दी घर पर जा और अवेंजर आर्मी को जो है कॉल मिलाकर उसको सब कुछ बता दे कि serbian dancing lady वापस से जिंदा हो गई है, वो मुझे बचाने आ जाएंगी। अरे हाँ भैया मैं घर जल्दी जाता हूँ और अवेंजर आर्मी को कॉल मिलाकर उनको सब कुछ बता देता हूँ। हाँ हाँ तुम जल्दी जाओ, मैं इससे निपटता हूँ, तब तक के लिए मैं इसको यहाँ पर उलझा कर रखता हूँ। अरे हाँ भैया मैं जा रहा हूँ, कुछ ही देर में मैं यहाँ से चल जाऊँगा, लेकिन मैं यहाँ से जाना नहीं चाहता। लो यार कैसे नहीं तैसे मैंने शिनचैन को उसको अपने घर पे भेज दिया। अभी इससे बात करते हैं, इसको अभी सबक सिखाते हैं यार, ये कुछ ज़्यादा ही चोड़ में हो रहा है। serbian dancing lady को तो मैंने एक बार मार दिया, इसको मारना कौन सी बड़ी बात है, आखिरकार ये serbian dancing lady का चेला है। लेकिन यार ये अचानक से आखिरकार गायब हो गया, कहाँ पर गया यार, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। अभी अभी तो ये यही था, शायद मुझसे यार डर कर चला गया होगा, क्योंकि यार अपन तो है इतने पावरफुल। एक बार अपन ने serbian dancing lady को मारा था यार पिछले एपिसोड में, आप लोगों ने देखा ही होगा, अगर नहीं देखा है तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से जाकर देखो ना, इस एपिसोड के बाद देख लेना, कोई नहीं।
अरे यार मैं जल्दी से गाड़ी में बैठ जाता हूँ और यहाँ से निकलता हूँ। अरे ये वापस से आ गया। अरे भाई ये तो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है यार, ये तो अपने को ज़िंदा नहीं छोड़ने वाला है, इससे भाग कर बचता हूँ। अरे यार मुझको छोड़ दे यार, serbian dancing lady के चेले बॉडी बिल्डर। अब तुम बिल्कुल भी नहीं बचने वाले। तुमने मेरी गुरु यानी serbian dancing lady का अपमान किया है और तुमने उनको एक बार मारने की भी कोशिश की है। अभी मैं तुमको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। हा, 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 ये लो मेरा लेजर बीम। हा, हा, हा। अरे यार ये तो अपने पीछे हाथ धो के ही पड़ गया है, यहाँ से कैसे नहीं तैसे निकलना होगा इससे बच के, वरना तो ये अपने को पूरा ही मार देगा यार। क्या करूँ क्या करूँ, यहाँ पर तो कोई गाड़ी भी नहीं है। अरे नहीं यार इसने वापस से पंच मारा। अरे इसने तो चक्कर पहिया बना दिया यार अपने को। क्या करूँ यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा यार। इसमें हर एक चीज़ में पंच है यार, ये जब पंच मारता है तो आगे निकलती है यार। और अभी तो ये क्या, ये तो अपने हाथों से मिसाइल छोड़ रहा है यार। दिस इज इम्पॉसिबल यार, ये तो उड़ा उड़ा के मार रहा है। अरे हा, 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 जो कोई नहीं कर सकता वो मैं कर सकता हूँ। मैं हूँ बॉडी बिल्डर चेला, serbian dancing lady ने मुझको भेजा। हा, हा, हा। अरे यार वो तो मुझको पता है, लेकिन यार तुम मुझको छोड़ दो वरना अच्छा नहीं होगा। अगर अवेंजर आर्मी यहाँ पर आ गई तो तुमको जिंदा नहीं छोड़ेगी। अरे यार मुझको लगता है ये अवेंजर आर्मी से नाम सुनकर ही डर कर भाग गया है, मुझको तो ऐसे ही लग रहा है। अभी तो बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है। जैसे ही मैंने अवेंजर आर्मी का नाम लिया ये बिल्कुल ही पगला गया और गायब हो गया यार। अब यार मैं क्या करता हूँ, उससे पहले वो वापस आए मैं भाग जाता हूँ। अरे ये क्या, ये तो आयरन मैन आ गया। अरे यार तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? मैंने सुना है तुमको कोई पीट रहा था। अरे हाँ यार तुमने एकदम सही सुना, एक बॉडी बिल्डर था जो कि serbian dancing lady का चेला था। अरे मैंने तो सुना था कि तुमने जो है serbian dancing lady को मार दिया था। अरे हाँ तुमने एकदम सही सुना था, लेकिन डेविल गॉड ने उसे जिंदा कर दिया। अच्छा, और वो पीछे आ गया यार, पीछे आ गया तुम्हारे पीछे वो बॉडी बिल्डर जो मुझको उठा उठा के पटक रहा था। पीछे देखो। अरे इसमें क्या है, पीछे देख लेता हूँ। यही वो बॉडी बिल्डर है? ये तो कोई मामूली सा आदमी लग रहा है, ये तो मेरे एक पंच का भी नहीं है। इसको अभी बताता हूँ यार। ओ हो हो, मैं कोई मामूली आदमी नहीं हूँ। एक बार तुम मुझ पे हमला तो करके देखो, फिर तुमको पता चलेगा मैं किस खेत की मूली। मुझे कोई आम आदमी नहीं मार सकता, ना ही कोई सुपर हीरो। और तुम तो इतने ज़्यादा पावरफुल भी नहीं हो यार, तुम तो यार थोड़ से भी हट जाते हो।
अरे मेरी बदनामी, मैं अपनी बेइज्जती बिल्कुल भी नहीं सहता। अभी ले मेरा पंच। तू तो बोल रहा था कि तू बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। और हाँ यार, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, इससे एक पंच में कुछ नहीं होगा, इसको यार धड़ाधड़ मारो। अरे वो मार तो गया, और कितना मारूं? और ये तो वापस आ गया, इसको यार अभी सबक सिखाना पड़ेगा, एक के बाद एक इसको धर दबोचना पड़ेगा। हाँ यार आयरन मैन इसको मारो यार। और यार ये तो बहुत ही तगड़ा मिसाइल फेंकता है। हाँ हाँ मुझको पता था, इसीलिए तो मैंने तुझको बुलाया यार। अरे यार ये तो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा पीट रहा है अपने को, इसको समझाना पड़ेगा यार, अपन आयरन मैन है, कोई मामूली इंसान नहीं। ये ले ये ले ये ले, मैं भी कोई कम नहीं हूँ। अरे यार अपने तो चोट लग गई, अभी बताता हूँ तुझको बॉडी बिल्डर। ये ले दा आयरन मैन का मिसाइल, ये ले। और कहाँ गया यार, ये तो अचानक से गायब भी हो जाता है। अरे हाँ यार इसको मारना थोड़ा सा कठिन है यार। आयरन मैन जल्दी करके इसे कैसे भी करके यार मार दो और मेरी जान बचा लो। और ये तो पीछे से भी हमला करता है, ये तो एकदम बेवकूफ़ आदमी है। इसने सोचा कि मैं आग से जल जाऊंगा, इसको क्या पता मेरा सूट फायर प्रूफ है। अरे यार बहुत ही ज़्यादा चोट लग गई, ऐसे ऐसे तरीके से मार रहा है अपने को। और ये तो यार सारे के सारे अपने ही हथियार है जो कि यार अपने पास होते हैं, बिल्कुल इसी के पास बिल्कुल मेरे जैसे हथियार है। हाँ यार आयरन मैन मुझको भी ऐसे ही लगता है ये तुम्हारे ही हथियारों का प्रयोग करके तुम्हें ही मार रहा है, कुछ ऐसा ही सिस्टम बैठा रखा है इस बंदे ने। और ये तो मेरी फाइव लेजर गन है, इसने मुझे इससे उड़ाया। अरे यार मैं इसका उपयोग क्यों नहीं कर पा रहा हूँ? अरे यार इसको कैसे न करके ख़त्म करना होगा, वरना ये मुझको ख़त्म कर देगा। अरे यार इसने तो आयरन मैन को भी नहीं मार छोड़ा, इसने आयरन मैन को पूरा के पूरा साफ कर दिया यार। ये देखो आयरन मैन की लाश पड़ी है, अब आयरन मैन तो अब चली गया, अब मुझको इस बंदर से कौन बचाएगा? अरे क्या मुझको बंदर बोला, अभी तुम्हारी खैर नहीं। अरे मुझको लगता है आ, franklin की जान खतरे में है, मुझे लगता है उसको बचाना चाहिए। और ये क्या, यहाँ तो आयरन मैन मारा जा चुका है इस गोचू को मारते हुए। अभी मुझे इस गोचू को सबक सिखाना होगा। वैसे ये गोचू है कौन franklin? अरे यार goku ये और कोई नहीं, ये serbian dancing lady का चेला है। और ये क्या, serbian dancing lady का चेला और लिया मेरे दोस्त से पंगा, अभी तुझको करता हूँ नंगा। आ, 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 ये देखो यार मैंने इसको कर दिया नंगा। इली लिली इली लिली। अरे ये देखो अभी इसको फेंकाता हूँ पानी में। इली लिली इली लिली। और यार मैंने तो इसको मार दिया अभी। अरे ये तो वापस से आ गया यार, इसको ख़त्म करना इतना मुश्किल क्यों है? अरे हाँ यार ये serbian dancing lady का चेला है ना, इसीलिए इसको ख़त्म करना थोड़ा सा मुश्किल है। अरे यार इसने तो अपने को और भी तगड़ा शॉटगन दिया, अभी इसको बताता हूँ। अरे यार।
goku तुम इसे थोड़ा सा बच के रहना, इसने आयरन मैन को मार दिया यार, तो क्या पता तुमको भी मार दे। और यार इसकी इतनी हिम्मत जो मुझको मारेगा, ये ले अभी इसको बताता हूँ। अरे यार चोट लग गई, अभी अपनी दूसरी पावर का इस्तेमाल करता हूँ और इसको जो है एक बेहतरीन वाला सबक सिखाता हूँ। ये ले मेरी शॉटगन लेजर गन, अल्लाह ये लो भैया मैंने इसको मारा। अरे लेकिन यार इसने तो अपने को भी मारा। अरे यार ये तो उठा उठा के पटक रहा है यार। franklin क्या करूँ मैं, कुछ ऐसा सिस्टम बताओ ना जो बैठ जाए और ये मर जाए। यार वो मुझे भी मिल जाता तो मैं इसको कब का मार चुका होता। अरे तुम अपनी स्पेशल पावर्स का यूज़ करो जिससे तुम डबल हो जाते हो। और यार तुमने एकदम सही कहा, अभी मैं हो चुका हूँ डबल और इसको कर दूंगा अभी खल्लास। ये लो मेरा बीम लेजर। और यार इसका तो बहुत ही ज़्यादा चोट लगी है, अभी मैं दूसरी शक्ति इस्तेमाल करता हूँ। अरे यार इसने अपने पे फिर से हमला कर दिया है और ओए होए होए, अरे मेरा बहरूपिया इसको उठा उठा के पटक रहा है। इस बार तो इसका अंत पक्का हो जाएगा और franklin फिर तुम इससे आज़ाद हो जाओगे। और उसके बाद मैं जाऊंगा serbian dancing lady को ढूंढने। I think यार इसका खात्मा हो चुका है, फटाफट देख लेता हूँ कहीं इसका भी कोई बहरूपिया तो नहीं है ना। अला उला देखते हैं इसका कोई बहरूपिया है या नहीं, फटाफट ढूंढते हैं। यहाँ पर तो कोई नहीं है, ये तो मेरा ही बहरूपिया है। अभी देखते हैं यार। अरे franklin तुम कहाँ हो, तुम कहीं दिखाई क्यों नहीं दे रहे? अरे मैं कहाँ हूँ? अरे ये रहा यार मैं, जल्दी मेरे पास आ जाओ यार। और हाँ यार franklin तुम ऐसे करो कि तुम अभी घर पर जाओ, क्योंकि तुम्हारा भाई shinchan अभी घर पर अकेला होगा। और यार क्या पता serbian dancing lady ने उसको पकड़ने के लिए भी कोई चेले भेजे हो तो उसकी जान खतरे में हो सकती है। और मैं जाऊंगा serbian dancing lady का अड्डा ढूंढने ताकि मैं उसको ख़त्म कर सकूं। अरे हाँ यार goku तुम एकदम बढ़िया कह रहे हो, मुझको यार घर पर चलना चाहिए और तुम सर्बियन डांसिंग का अड्डा ढूंढो यार। पता नहीं यार shinchan अभी तक कैसा होगा, क्या पता किसी ने उस पर हमला कर दिया हो। लेकिन यार मैं इतना नेगेटिव क्यों सोच रहा हूँ, मुझको नहीं लगता कि shinchan के साथ कुछ हुआ होगा। फटाफट यार ये वाली बाइक मिल गई है, अभी इस बाइक को उठाते हैं और यहाँ से निकलते हैं यार और ढूंढते हैं यार shinchan को। वैसे तो यार वो घर ही गया है, लेकिन क्या पता कोई उसके पीछे पड़ गया हो तो वो भाग भी जाता है यार। वैसे गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले यार, इतनी मेहनत करके हम वीडियो बनाते हैं। वैसे यार काफ़ी ज़्यादा दूर आ चुका हूँ। अला मैं पहुँच गया घर पर। अभी यार आयरन मैन को कॉल लगाता हूँ। हेलो यार घंटी क्यों नहीं जा रही है आयरन मैन के फ़ोन पर? अरे क्या हो गया ये? अरे ये कौन? ये तो यार चैनसो हल्कबस्टर है, ये यहाँ पर क्या कर रहा है? किसने इसको भेजा?
हाँ मुझको भेजा है serbian dancing lady ने और अब तुम्हारा खात्मा होने वाला है। या तो तुम चुपचाप मेरे साथ चलो वरना मारे जाओ। ऐ मैं मरने वालों में से नहीं हूँ, तो ऐसे करो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। अरे यार लो अपन भी पहुँच गए हैं अभी अपने घर पर। फटाफट यार जो है ढूंढते हैं यार शिनचैन को। मुझको लगता है कि वो घर में ही होगा। फटाफट चलते हैं घर के अंदर। और शिनचैन यार कहाँ पर छुपे हो यार, तुम जल्दी से आ जाओ, यहाँ पर बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो गई है यार। अभी गया है goku सो serbian dancing lady को ढूँढने के लिए। अरे एक मिनट यार, यहाँ पर तो अपना शिनचैन है ही नहीं। अरे शिनचैन यार कोई मजाक मस्ती मत करो, तुम्हें तो पता है ना क्या चल रहा है लॉस सैंटोस में यार। वहाँ पर मैंने तुझे भेजा था घर पे और तुम यार घर पर नहीं हो, कहाँ गए तुम? एक मिनट रुको यार, ये ज़मीन पर क्या पड़ा है? मुझको लगता है यहाँ पर serbian dancing lady का कोई चेला आया है और वो जो है शिनचैन को किडनैप करके ले गया यार। अब क्या करूँ मैं? यहाँ पर यार शीशे पे खून भी लगा है और ज़मीन पे एक चक्कू भी धसा पड़ा है और खून के धब्बे चारों ओर मेरे घर के अंदर फैले हुए हैं। अरे हाँ हाँ हाँ, तुमने एकदम सही पहचाना, serbian dancing lady का एक बंदा तुम्हारे भाई शिनचैन को ले गया है serbian dancing lady के पास। अरे तुम कौन और दिखाई क्यों नहीं दे रहे हो? अरे मेरा नाम है इनविजिबल मैन और मैं दिखाई नहीं देता हूँ। तुम्हें serbian dancing lady ने बुलाया है, उनको तुमसे कुछ बात करनी है। अरे यार मैं तुम पे कैसे भरोसा कर लूँ और serbian dancing lady सिर्फ बात ही करेगी, ये मैं कैसे मान लूँ? अरे वो उसको तुझको मारना होता तो कब का मार चुकी होती। बात तो यार इसकी एकदम सही है, अगर उसको मारना ही होता तो मुझको कब का मार चुकी होती। फिलहाल यार अब अपन कुछ कर भी तो नहीं सकते क्योंकि अपने पास कोई चारा भी नहीं बचा है। अपने को तो है अभी serbian dancing lady के पास जाना ही होगा, चाहे उसका इरादा कुछ भी हो, या मुझे मारने का हो या बात करने का। अपने पास कोई और दूसरा उपाय नहीं है कि अपन सर्बियन डांसिंग की लेडी के पास ना जाए, क्योंकि यार उसके पास अपना भाई शिनचैन है यार, तो अपने को तो जाना ही पड़ेगा। तो यार कैसे भी करके अभी वहाँ पर चलते हैं अपन, और फिर यार वहाँ से निकलने का भी सोचेंगे, क्योंकि यार एक बार अपन वहाँ चले गए तो वहाँ पर जो serbian dancing lady की पूरी की पूरी सेना होगी, वहाँ पर उसके बहुत सारे चेले होंगे। आपने एक बॉडी बिल्डर चेला तो देखे ही था, वो कितना ज़्यादा ताकतवर था, आपने अभी देख ही लिया। उसने आयरन मैन को भी मार दिया यार, कितना ज़्यादा खतरनाक था वो। अभी देखते हैं यार अपन वहाँ पर चलते हैं और किस तरह से यार अपन जो है शिनचैन को छुड़ा कर ला पाते हैं या नहीं, देखते हैं यार। मुझको तो लग रहा है कि यार शिनचैन पता नहीं जिंदा होगा भी या नहीं। वैसे यार मैं क्यों नेगेटिव सोच रहा हूँ, मुझे तो बस उम्मीद रखनी चाहिए कि शिनचैन अभी तक जिंदा होगा। शायद serbian dancing lady अपनी टीम में होना चाहती है, क्योंकि क्या पता और भी कोई बड़ा ख़तरा हो उसके अलावा भी। तो यार वो तो यार अभी अपने को जो है serbian dancing lady के पास चलकर ही पता चलेगा। मैंने सुना है कि serbian dancing lady को devil boss ने ज़िंदा करा है। ये लो यार, मैं तो पहुँच गया serbian dancing lady के अड्डे पर। यहाँ पर थोड़ी घबराने वाली बात है क्योंकि यार यहाँ पर जो है serbian dancing lady के काफ़ी ज़्यादा जो है चेले चपाटे घूम रहे हैं। यहाँ पर सामने की तरफ ही एक चेला है यार, और ये कोई मामूली चेला नहीं बल्कि ये तो यार छः हाथ वाला ईविल आयरन मैन है यार, Iron Man, evil Iron Man यार। अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुमको मैं मार डालूंगा। अरे यार मुझको serbian dancing lady ने बुलाया है, मुझको मत मारो यार। मुझको ये बता दो बस serbian dancing lady कहाँ है। अरे वो तुमको अपने आप ढूंढना होगा, मैं किसी को कुछ नहीं बताता। यार ये कैसे चेले हैं, ये तो अपने बॉस का पता ही नहीं बता रहे हैं यार। ऐसे चेलों से अच्छे तो बिगर चेले ही रह जाओ। सामने की तरफ यार एक और चेला है, ये तो काफ़ी ज़्यादा जाइंट है यार। इससे पूछता हूँ यार, बताओ यार serbian dancing lady का अड्डा कहाँ पर है, कहाँ पर मिलेगी serbian dancing lady? ओ, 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 मुझसे serbian dancing lady के बारे में पूछते हो? अरे तुमने गलत आदमी से पूछ लिया। और वैसे तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो serbian dancing lady के अड्डे पे? तुमको मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अरे यार मैं इसको तो serbian dancing lady ने ही बुलाया है, तो यार मैं तो यहाँ पर जिंदा ही रहूँगा। अच्छा अच्छा, तो serbian dancing lady इधर नहीं, टॉप फ्लोर पे मिलेगी। अच्छा अच्छा, thank you यार चेले चपाटे भाई जी। यार अभी मैं जाता हूँ serbian dancing lady को फटाफट ढूंढता हूँ यार, पता नहीं कहाँ पर दुबक के बैठी है वो। उसको फटाफट यार ढूंढना होगा, तभी तो अपने को अपने भाई शिनचैन के बारे में पता लगेगा। वो ही अपने को बता सकती है कि शिनचैन कहाँ पर है यार। तो यार उसको ढूंढना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अपने लिए। यहाँ सामने की तरफ यार सीढ़ियाँ अपने को दिखाई देने लग रही है। यहाँ पर भी यार एक और जो है चेला है यार serbian dancing lady का, और ये कोई मामूली चेला नहीं है। इसके सर से देखो यार कैसे आरी निकल रही है। इसका नाम शायद चेनसो हल्क बस्टर है शायद, क्योंकि यार इसका जो हल्क बस्टर है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है यार। खैर ये सब बातें छोड़ो यार, अपने को फटाफट ढूंढना है यार serbian dancing lady को, वरना यार वो शिनचैन को कहीं मार ना दे ये सोचकर कि franklin नहीं आया उसे बचाने। तो यार चलता हूँ, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पतली है, अगर मैं यहाँ से नीचे गिरा ना तो पक्की मेरी हड्डियाँ टूट जाएंगी। देखो यार कितना ज़्यादा ऊंचाई पे है ये। और यार चलते हैं सामने की तरफ, दरवाजे दिखाई दे रहा है यार, उसमें घुसते हैं और शायद सीधा अपन serbian dancing lady से मिल लेंगे। तो यार फुल रफ्तार में चलता हूँ थोड़ा। अरे ये क्या, यहाँ पर तो कोई रास्ता ही नहीं है। अबे यार अपना तो पैर फिसल गया और अपन तो सीधे ही नीचे गिर गए यार। काफ़ी ज़्यादा चोट लग गई है यार, टांग में भी दर्द होने लग गया है अभी तो।
एक मिनट यार, यहाँ पर तो सीढ़ियाँ है, तो यार सीढ़ियों से चलता हूँ, ऊपर ही होगी यार serbian dancing lady फटाफट। और यार यहाँ पर एक और तरफ सीढ़ियाँ है, मुझको बोला गया था कि टॉप फ्लोर पर जाना है, तो यार इन सीढ़ियों के ज़रिए ही हम ऊपर जा सकते हैं। तो फटाफट यार मैं ऊपर चलता हूँ। और यार यहाँ पर तो वही छः हाथ वाला ईविल आयरन मैन है। ओए तुझको और भी ज़्यादा ऊपर जाना है, राइट की तरफ। अच्छा यार इसने अपने को बताया कि राइट की तरफ जाना है, लेकिन ये नहीं बताया इसका राइट या मेरा राइट। मेरे हिसाब से यार ये मेरे लेफ़्ट की बात कर रहा है, खुद के राइट की। और यार मैं एकदम सही हूँ, ये मेरे लेफ़्ट की बात कर रहा था और उसका जो है वो राइट था यार। और ये रहा यार, ये इतनी जल्दी आगे कैसे पहुँच सकता है यार। अच्छा यार ये ईविल आयरन मैन है ना, तो शायद इसलिए जल्दी पहुँच जाता होगा। तो यार अभी और भी ऊपर जाना है, मुझको लगता है जहाँ जहाँ ये दिखेगा वहाँ वहाँ अपने को जाना है। ये शायद लास्ट है। और गाइस यार ऊपर की तरफ मुझे serbian dancing lady का सा कुछ दिखाई दे रहा है, तो शायद यही है। serbian dancing lady तक मैं पहुंच गया। अरे हाँ यार यही है serbian dancing lady, इससे बात करते हैं। <laughs> आ गई तुम यार franklin, मैंने तुम्हारा कब से इंतजार कर रही थी। अरे ये सब छोड़ो यार, मेरे भाई शिनचैन के बारे में कुछ बताओ यार, वो कहाँ पर है? तुमने उसे जिंदा तो रख रखा है ना? ए, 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 उसको जिंदा रख रखा है, ये बात तुम उसी से जाकर पूछ लेना। आबरा का डाबरा franklin को पहुंचा दो शिनचैन के पास। अरे ये क्या, ये कहाँ आ गए हम? अरे भैया आप यहाँ पर कैसे आ गए? यार ये बहुत ही ज़्यादा लंबी कहानी है, लेकिन यहाँ से निकले कैसे? अरे भैया अपनी नाक बंद कर लो, यहाँ से जहरीली धुआं निकल रही है, अगर वो आपकी नाक में घुस गई ना तो आप मर जाओगे। मैंने तो अपनी नाक काफ़ी देर से बंद कर रखी है। अच्छा यार, तो यार मैं भी अपनी नाक बंद कर लेता हूँ, लेकिन यहाँ से निकलने का कोई जुगाड़ है क्या? अरे भैया अभी तक तो मुझे मिला नहीं कोई जुगाड़, वरना मैं तो यहाँ से कब का निकल चुका होता है। अभी तो बस इतना इंतज़ार कर रहा हूँ कि कोई सुपर हीरो आए और वो हम दोनों को बचाए। यार कोई तो आ जाओ यार। मैंने यार उस franklin को समझाया था कि यार वो serbian dancing lady के पास ना जाए, लेकिन ये हरामखोर franklin बेवकूफ़, इतना बेवकूफ़ कोई इंसान कैसे हो सकता है, ये serbian dancing lady के पास चला गया। अरे यार गोचो, तुमने तो यार franklin को गिरा दिया यार। अरे franklin के पास जाओ। अरे यार तुमने तो मुझे भी गिरा दिया। अरे यार franklin, मैंने तुमको समझाया था ना कि तुमको serbian dancing lady के आसपास नहीं भटकना है, फिर तुम यहाँ पर क्यों आ गए? अरे यार ये अपने भाई को पकड़ ले आई थी तो मुझको तो यहाँ आना ही था। अच्छा अच्छा, लेकिन तुम ऐसी गलती दोबारा बिल्कुल भी मत करना, चाहे कुछ भी हो, तुमको यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आना है। और तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे?
अरे तुम्हारे पीछे देखो, पीछे तुम्हारे पीछे जो है serbian dancing lady के तीन चेले हैं। अरे हाँ यार ये एकदम सही बोल रहा है franklin भैया, मेरे से सच बोलते हैं, ये देखो तीनों चेले। अरे यार ये तो काफ़ी बड़े चेले हैं। ऐसा करो franklin, तुम यहाँ से निकल जाओ, मैं इनके चेलों को देख लूँगा। अरे यार मैं कैसे निकल सकता हूँ तुमको छोड़ के goku, तुमने मेरी जान बचाई है, अब मेरा भी फ़र्ज है तुम्हारी जान बचाना। और तुम्हारे पास कोई शक्ति नहीं है जो मुझे बचा लोगे। ऐसा करो कि तुम आयरन मैन को बुलाकर लेके आओ, वो हॉस्पिटल में है। अच्छा आयरन मैन बच गया क्या? तो यार फटाफट मुझे आयरन मैन को बचाने के लिए जाना पड़ेगा यार। अपने पास केवल एक ही शक्ति है अभी, जो कि है भागने की, और ये पता नहीं मेरे अंदर अचानक से कहाँ से आ गई, पहले तो ऐसी कोई शक्ति नहीं थी मेरे पास। वैसे गाइज आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है, अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए तो वीडियो का लाइक टारगेट है हंड्रेड लाइक का, जो कि आप जल्दी से जल्दी करवा दो। और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching my video, धन्यवाद।